हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं कपिल चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Inspirall Study में। बच्चों, आज हम अपने पार्ट नंबर टू को पढ़ने वाले हैं, यानी chemical reactions और chemical equations का आज सेकंड पार्ट है। इस सेकंड पार्ट में आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम एक chemical equation को लिखते हैं। ठीक है बच्चों, chemical equation को लिखने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमें कुछ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, तब हम chemical equation को लिख सकते हैं। क्योंकि अगर कभी आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो या तो आपको वर्ड इक्वेशन दी जाती है या फिर आपको कोई केमिकल रिएक्शन बताई जाती है कि आप लोग इसको रिप्रेजेंट करिए और इसके लिए एक chemical equation लिखिए। तो बच्चों, जो बेसिक स्टेप्स आप लोगों को ध्यान में रखने हैं वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बच्चों, आज हम जान लेते हैं कि किस तरीके से हम अपनी इक्वेशन को बैलेंस करें और किस तरीके से हम अपनी इक्वेशन को लिखें। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहली चीज chemical equation. Chemical equation मैं आपको बता दूं बच्चों कि जब किसी केमिकल रिएक्शन को सिंबॉलिक फॉर्म में लिखा जाए, यानी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन उसका किया जाए, तो उसको कहते हैं chemical equation. तो वही चीज हम यहाँ पे जानेंगे। A chemical equation is the symbolic representation of a chemical reaction. यानी अगर एक केमिकल रिएक्शन है, ठीक है, और हमें उसको chemical equation बनाना है, तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, केमिकल रिएक्शन को chemical equation बनाने के लिए हमें उनके सिंबल्स का यूज करना पड़ेगा, हमें उनके फॉर्मूले का यूज करना पड़ेगा। यानी आप लोगों ने पीरियोडिक टेबल में देखा होगा कि जैसे हम ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट करते हैं ओ से, है ना, नाइट्रोजन को रिप्रेजेंट करते हैं एन से, है ना, और आपका सोडियम को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग Na से। तो इस तरीके से पीरियोडिक टेबल के अंदर आपको इनके सिंबल्स मिल जाएंगे और इनके फॉर्मूले मिल जाएंगे। नंबर दो बच्चों, symbols and formula are used for the same. यानी कि इसके लिए हमें क्या करना है, सिंबल्स को याद रखना है और फॉर्मूले को भी याद रखना है, ताकि हम लोग इनको यूज कर सकें एक केमिकल रिएक्शन को chemical equation बनाने में। अब देखो बच्चों, मेरे पास एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल के रूप में हम लोग क्या कर रहे हैं, मीथेन की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, है ना। तो मीथेन और ऑक्सीजन के रिएक्शन कराने पर हमारे सामने जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ वाटर भी इसमें बनेगा। अब देखो बच्चों, हमने इक्वेशन बना तो दी है, है ना, इसको हम कहते हैं वर्ड इक्वेशन, ठीक है, इसको हम कहते हैं वर्ड इक्वेशन। लेकिन अगर हमारे पास हमें chemical equation बनानी हो तो हमें इससे कैसे हम लोग एक chemical equation बना सकते हैं, ये सब आपको ध्यान रखना है। देखो बच्चों, सबसे पहले तो मीथेन का फॉर्मूला यूज करेंगे। मीथेन का फॉर्मूला कैसे बनाना है ये आप लोगों को नाइन्थ क्लास में बहुत अच्छे से बना, बता दिया होगा कि किस तरीके से किसी एलिमेंट का आप लोग फॉर्मूला बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को एटॉमिक फॉर्म में लिखेंगे तो एटॉमिक फॉर्म में जब लिखेंगे तो उसको O2 लिखते हैं ऑलवेज, ठीक है। क्या लिखते हैं? O2 लिखते हैं। उसके बाद बच्चों ध्यान देना, जहां पर भी आपके यानी जब दो कोई रिएक्टेंट रिएक्शन कर रहे हो, यानी सबसे पहले वाले, देखो जब कोई केमिकल चेंज होगा तो केमिकल चेंज में एक तो आपका होगा इनिशियल सब्सटेंस, ठीक है, इनिशियल सब्सटेंस, और फिर बाद में बनेगा आपका फाइनल सब्सटेंस, ठीक है, क्या बनेगा? Final substance. तो देखो बच्चों, जो इनिशियल सब्सटेंस होगा उसको हम कहेंगे रिएक्टेंट, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे? रिएक्टेंट। और जो फाइनल सब्सटेंस होगा उसको हम कहेंगे प्रोडक्ट, ठीक है। और इस रिएक्टेंट और इस प्रोडक्ट के बीच में हम एक एरो का यूज करेंगे जो एरो फाइनल सब्सटेंस की तरफ पॉइंट करेगा, ठीक है। यानी इसका जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट प्रोडक्ट की तरफ होगा, तो तभी आपकी एक chemical equation शो होगी, रिप्रेजेंट होगी। अब देखो बच्चों, यहां पर हम लोगों ने मीथेन का फॉर्मूला लिया है यानी सी एच फोर और ऑक्सीजन का फॉर्मूला लिया है ओ टू, ठीक है। तो सी एच फोर और ऑक्सीजन के रिएक्शन कराने पर हमारे सामने बनता है सी ओ टू और एच टू ओ। अब देखो बच्चों, अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आ जाए, है ना, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे टू लिखा हुआ है और यहाँ पे टू लिखा हुआ है, तो ये क्यों लिखा हुआ है? तो बच्चों ये chemical equation को बैलेंस करने का तरीका है, है ना, क्योंकि law of conservation of mass के अकॉर्डिंग जब कोई रिएक्शन होती है तो उस रिएक्शन के दौरान ना तो कोई मास क्रिएट हो सकता और ना कोई मास डिस्ट्रॉय हो सकता, ठीक है। यानी mass can neither be created and nor be destroyed during a chemical reaction. तो इसीलिए इनके एटम्स को इक्वल करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे टू और यहाँ पे टू लगाया हुआ है। आप चाहें तो देख सकते हैं हमारे पास C कितने हैं, वन, H कितने हैं, फोर, ठीक है, O कितने हैं, two into two is equal to four, ठीक है। अब देखो बच्चों, यहाँ पे C क्या है, वन, तो यहाँ पे भी वन था और यहाँ पे भी वन है। उसके बाद O हमारे पास कितने हैं, टू, और O की मल्टीप्लाई इसमें होगी तो ये भी टू, तो O कितने हो गए, फोर। और ऐसे ही आपका H, H, H कितने थे यहाँ पे, टू थे, और इंटू टू यानी ये वाला और ये वाला, है ना, दोनों की मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ पे हो जाएगा फोर, ठीक है बच्चों। तो इसलिए हमारे पास H भी फोर है, इधर भी H अपने फोर है, हमारे पास O भी फोर है, इधर भी अपने H four है, ठीक है, O four है, ठीक है, और C इधर भी वन है और इधर भी वन है। इसके बाद बच्चों आगे कुछ डिटेल जानने के लिए हम लोगों को नेक्स्ट स्लाइड पे आना पड़ेगा। अब देखिए, किस तरीके से हम chemical equation को बैलेंस करेंगे। बच्चों ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें हमने आपको बताया कि दो तरीके की चीजें होती हैं, एक रिएक्टेंट और एक होता है प्रोडक्ट, ठीक है। जो इनिशियल सब्सटेंस होता है, जो इनिशियल सब्सटेंस होता है उसको हम कहते हैं आपका रिएक्टेंट, और जो फाइनल सब्सटेंस होता है उसको हम कहते हैं प्रोडक्ट, ठीक है बच्चों, उसको हम क्या कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं। अब बच्चों देखो, इसके लिए दो तीन रूल्स हैं, केवल आपको ये फॉलो करने हैं, उससे आगे आपके कुछ, आपको कुछ भी नहीं करना। देखो बच्चों, a chemical equation shows change of reactants to product through an arrow. इसने केवल एक बात कही है कि जो chemical equation है वो चेंज रिप्रेजेंट करती है किसकी हेल्प से, आपके एरो की। मैंने आपको कहा था कि एरो का ये वाला पार्ट जिधर की साइड होगा वो आपकी इक्वेशन रिप्रेजेंट करेगा, यानी प्रोडक्ट उसी साइड होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं on the left hand side, यानी L H S of the arrow, यानी कि एरो के लेफ्ट हैंड साइड, यानी एरो आपका ये है, इसका लेफ्ट किधर है, एल एच एस ये है और आर एच एस ये है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या होगा, reactants written with a plus sign. कभी भी बच्चों ध्यान देना, जब भी आपके दो रिएक्टेंट लिखे जाएंगे, ठीक है, जब भी आपके दो रिएक्टेंट लिखे जाएंगे तो हमेशा इनके बीच में प्लस साइन जरूर रहेगा। कभी ना तो हम माइनस का साइन यूज करेंगे, ना हम मल्टीप्लाई का साइन यूज करेंगे और ना हम डिवाइड का साइन यूज करेंगे, ये साइन हम यूज नहीं करेंगे। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट पॉइंट पे, similarly on the right side products are written, यानी कि आपका जो एरो है उस एरो के राइट हैंड साइड इधर ये वाला पोर्शन होगा, इधर आपका प्रोडक्ट लिखा होगा, ठीक है, और इनके बीच में भी आपका प्लस साइन ऐड होगा। अब ध्यान दो बच्चों, हमारे पास एक सिंपल मेथड समझने का है रिएक्टेंट्स को और प्रोडक्ट को। देखो बच्चों, हमारे पास आलू है, है ना, आलू है प्लस मैदा है, ठीक है, तो आलू प्लस मैदा इज इक्वल टू क्या बन गया, समोसा, ठीक है। तो यहाँ पर आलू और मैदा जिनसे चीजें बन रही हैं, जो आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, उनको कहते हैं रिएक्टेंट, ठीक है। और जो आपका समोसा बना है ये आपका क्या है, प्रोडक्ट है, ठीक है बच्चों। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी समझ में आई होगी। अगर बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना, और कौन से टॉपिक की वीडियो आपको चाहिए ये भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं आपके लिए वीडियोस बना सकूं। आज के लिए इतना ही बच्चों, जय हिंद, जय भारत।